ये मूवी एक ऐसे फ्लर्ट लड़के के बारे में है जो अपने बेड पे सही से परफॉर्म ना करने की वजह से तंग आने लगा था और अपनी इस बीमारी से जान छुड़वाने के लिए 40 days तक हर इंटीमेटिंग एक्टिविटी से दूर रहने का वाव लेता है। अब वो इस वाव को पूरा कर पाता है कि नहीं, ये जानने के लिए एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ते हैं। मूवी का स्टार्ट मैट नामी लड़के से होता है जो अपनी गर्लफ्रेंड निकोल से ब्रेकअप के बाद बहुत टूट चुका था। इस सदमे से बाहर आने के लिए वो डिफरेंट लड़कियों के साथ रात गुजारता था, पर जितना वो सोच रहा था निकोल को भुलाना उतना आसान था नहीं। जबकि अब वो किसी लड़की के साथ इंटीमेट होने जाता तो उसे रूफ टॉप क्रैक होती नजर आने लगती, जैसे उसके ऊपर गिर जाएगी और वो डर के वहाँ से भाग जाता या सही से फिजिकल नहीं हो पाता था। इस सब से तंग आके मैट अपने ब्रदर जॉन से एडवाइस लेने जाता है जो परजिस्ट की ट्रेनिंग ले रहा है, पर वहाँ भी उसे कोई खास फायदा नहीं होता। फिर रात को मैट का रूममेट रायन उसे फोर्स करता अपने साथ क्लब ले जाता है, जहाँ वो एक न्यू लड़की से मिलता है और दोनों में फॉरेन अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। मैट जब उसके साथ रोमांस करने की ट्राई करता है तो उसे वापस वॉल क्रैक नजर आती है, जिस पर वो भाग के वॉशरूम चला जाता है। वहाँ रायन उसे मोटिवेट करता कॉन्डम दिया वापस भेज देता है। मैट से परफॉर्म तो नहीं किया जाता, उल्टा उस लड़की को खुश करने के लिए ऑर्गेज्म फेक करता है, जिसका उस लड़की को पता चल जाता है और वो गुस्सा हुए वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मैट जब जॉब पे जाता है तो वहाँ उसे बैंगल गाय से पता चलता है कि निकोल की एंगेजमेंट हो गई है। मैट को यकीन नहीं आता कि वो उसे छोड़ के इतनी जल्दी किसी और के साथ एंगेजमेंट कर सकती है, जिस पर वो भाग के उसके ऑफिस जाता है और उसे पता चलता है कि ये न्यूज़ सच्ची है। डिसहार्ट हुआ मैट फिर से अपने ब्रदर के पास जाता है जो उसकी कोई हेल्प तो कर नहीं पाता। उल्टा मैट को वहाँ बैठे आइडिया आता है कि वो लैंड के 40 दिन हर इंटीमेटिंग एक्टिविटी से दूर रहेगा, यहाँ तक कि मास्टरबेट भी नहीं करेगा। जॉन मैट को ये वाव लेने से मना करता है, पर मैट उस वक्त इतना पक्का होता है कि वो ये वाव पूरा कर लेगा, इसलिए किसी की भी नहीं सुनता है। घर जाते ही मैट सारी पॉर्न सीडी, मैगजीन्स, निकोल की पिक्चर, इन शॉर्ट हर चीज जो उसे प्रोवोक करे सब हटा देता है। फिर रात को वो रायन के साथ क्लब जाने के बजाय लॉन्ड्री के लिए चला जाता है, जहां वो एक लड़की से मिलता है जो मैट से बहाने बहाने से बात करती है। मैट उसे कोई अच्छा खास रिस्पॉन्स तो नहीं देता, पर उसे उस लड़की की बातें अच्छी लग रही थीं। अब मैट के वाव को छह दिन गुजर जाते हैं और हर एक्टिविटी से दूर रहने के चक्कर में वो अपने ऑफिस के काम पे ज्यादा ध्यान दे रहा होता है, जिसकी वजह से उसका बॉस उससे खुश हो जाता है और उसे बड़े प्रोजेक्ट दे देता है।
रायन घर आके सीडीज को ऐसे बॉक्स में पड़ा देख के मैट पे बहुत गुस्सा होता है। तभी मैट रिवील करता है कि उसने हर 40 days इंटीमेटिंग एक्टिविटी से दूर रहने का वाव लिया है, जो सुन के रायन तो हैरान ही रह जाता है। उसे भी जॉन की तरह लगता है कि मैट ये वाव कभी भी पूरा नहीं कर सकता। इंटीमेशन तो समझ आती है, वो मास्टरबेट किए बगैर 40 दिन नहीं रह सकता। मैट बताता है कि उसने ये इसलिए किया क्योंकि निकोल ने एंगेजमेंट कर ली है। रायन के समझाने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता। मैट अभी भी अपनी बात पे पक्का था। मैट के को वर्कर्स को रायन से उसके वाव का पता चल जाता है, जिस पर वो सब मिलके बेट करते हैं कि मैट इस वाव को पूरा नहीं कर सकेगा या कर सकेगा। पर मैट को इस बारे में कुछ नहीं पता होता। मैट वापस जॉन से जाके मिलता है और इसे बताता है कि वो इस वाव के बाद बहुत अच्छा फील कर रहा है। हर चीज़ आसान होती नज़र आ रही है। जॉब पे हर किसी को मैट के इस वाव और बेड का पता चल जाता है, जिस पर मैट की एक हॉट को वर्कर उसे तंग करने जाती है, जहाँ वो इरोटिक हरकतें करते मैट को उकसाने लगती है। फिर अपनी एस को फोटोकॉपी करते हुए उस पे अपना फ़ोन नंबर लिख के मैट को दे देती है। मैट वापस लॉन्ड्री करने जाता है, जहाँ वो लड़की फिर से होती है। इस बार मैट खुद आगे बढ़ के उससे बात करता है और उसे पता चलता है कि वो लड़की एरिका है। एरिका बताती है कि उसकी जॉब पोर्नोग्राफी साइट्स को ढूंढ के उन्हें ब्लॉक करना है। मैट को ये जॉब बहुत ही यूनिक लगती है। दोनों में अजीब किस्म का बॉन्ड बनता जा रहा था। वो दोनों खुद भी समझ नहीं पा रहे थे। मैट एरिका को आउटिंग के लिए इनवाइट करता है, जिस पर एरिका मान जाती है। अब रायन को ये समझ नहीं आता कि ये किस तरह की डेट है जिसमें कोई फ़िज़िकल इंटरेक्शन ही नहीं होगी, जिस पर मैट का कहना था कि वो एरिका के साथ एक अच्छा बॉन्ड बना रहा है, जिसमें दोनों के फ़िज़िकल होने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट मेंटल अंडरस्टैंडिंग है और मैट को कुछ ऐसा ही चाहिए था, इसलिए वो बहुत खुश है। रायन मैट की पल पल की खबर उसके को वर्कर्स को दे रहा था, जिस पर उनका काम से ज़्यादा इंटरेस्ट मैट की लाइफ में था। सब ये जानने के लिए बहुत एक्साइटेड थे कि मैट इस वाव को पूरा कर सकेगा कि नहीं। मैट और एरिका डेट के लिए एक बस में जाते हैं। सारा टाइम दोनों बस में ही रहते हैं, जहाँ दोनों बहुत एंजॉय करते हैं और एक दूसरे को जानने की कोशिश में लगे रहते हैं। ये डेट दोनों के लिए ही बहुत मेमोरेबल और इंटरेस्टिंग थी। रात को जब मैट एरिका को घर छोड़ता है तो एरिका उसे किस करने के लिए आगे बढ़ती है, पर मैट अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करता हुआ वहाँ से चला जाता है। अगले दिन ऑफ़िस में बैंगल गाय से मैट को उस पे लगी बेड का पता चल जाता है, जिसके बाद वो देखता है कि इन लोगों ने तो उस पे पूरा वेब पेज ही बना डाला है। मैट बहुत एम्बेरस्ड फील करता है कि ये सब उसने अपने लिए किया था, पर सब इसे मज़ाक समझ रहे हैं, जिस पर उसका वर्कर कहता है कि लोग उसकी सोच से भी ज्यादा इस पे पैसे लगा रहे हैं। मैट को इससे क्या था, पर उसे एरिका की फिक्र पड़ जाती है क्योंकि वहाँ एरिका की कंपनी का टैग भी था, इसलिए वो सीधा एरिका से मिलने उसके ऑफिस जाता है जो उससे हद से भी ज्यादा गुस्सा होती है। मैट उसे समझाने की कोशिश तो करता है कि उसने ये अपनी मेंटल हेल्थ के लिए किया है, पर एरिका उस वक्त इतना गुस्सा होती है कि मैट की कोई बात नहीं समझती और ना ही उसे अच्छी लगती है, जिस पर वो उसे माफ किए बगैर ही वहाँ से चली जाती है। मैट सीधा रायन के पास जाता है क्योंकि उसकी लाइफ में ये ब्लंडर्स उसी की वजह से हो रहे थे। रायन मैट को क्वाइट करने को कहता है क्योंकि उसके साथ सबको यही लगता है मैट इसे पूरा नहीं कर सकेगा, जिस पर मैट कहता है कि उसकी लाइफ में सब सही चल रहा था, वो नॉर्मल हो रहा था, निकोल को भूल के एरिका की तरफ अट्रैक्ट भी हो रहा था, पर फिर रायन ने सब खराब कर दिया। इस पर रायन उसे बताता है कि अगर वो वाकई निकोल को भूल रहा है तो उसे फिर निकोल की किसी बात से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। मैट के वाव को 22 days हो जाते हैं। फिर ऑफिस में उसका बॉस उससे अपनी पर्सनल लाइफ डिस्कस करना शुरू हो जाता है कि किस तरह उसकी वाइफ अब उसमें इंटरेस्ट नहीं लेती और कितने दिन से उनके बीच कुछ भी नहीं हुआ। मैट किसी तरह अपने बॉस से बचते वहाँ से निकलता है। यहाँ एरिका की दोस्त उससे समझाती है कि फिजिकल होना ही सब कुछ नहीं होता, वो दोनों एटलीस्ट दोस्त की तरह तो मिल सकते हैं। जिस पर एरिका मैट को डिनर पे इनवाइट करती है। दोनों के बीच सब सही चल रहा होता है, पर ऐसा लगता है जैसे मैट की किस्मत ही खराब है। उसे वहाँ निकोल अपने फियांसे के साथ नजर आ जाती है, जिस पर मैट अजीब बिहेव करने लगता है और निकोल के उनके पास आने पर एरिका मैट की बिहेवियर से समझ जाती है कि मैट ने वाव असल में निकोल की वजह से लिया था। एरिका एक बार फिर से बिट्रेड फील करती है और वहाँ से जाने लगती है। मैट फिर उसे समझाने और अपनी सिचुएशन क्लियर करने की ट्राई करता है, जिस पर एरिका उसे कहती है कि अगर वो सच में एरिका को पसंद करता है तो अपना वाव पूरा करे, फिर उसके बाद एरिका से मिले, तब शायद वो उसके साथ रिलेशन में आने का सोचे, उससे पहले नहीं। अब जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, मैट के लिए खुद को कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था और उसके को-वर्कर्स ये सब उसके लिए और मुश्किल बना रहे थे। जो बेड पे पैसे लगाता था वो मैट को प्रोवोक करने लगा था। ऐसे ही टू फीमेल्स करती हैं, पर मैट बहुत मुश्किल से खुद को कंट्रोल करता उनसे बच के निकल जाता है। जिसके बाद वो सीधा जॉन से इस बारे में डिस्कस करने जाता है कि कैसे चीजें उसके लिए हद से ज्यादा मुश्किल हो रही हैं। इस बार जॉन उसे रात पेरेंट्स के साथ डिनर पे जाने से मना करता है, पर मैट को लगता था कि वो सबसे ज्यादा सेफ वही होगा, इसलिए चला जाता है। पर वहाँ उसके पेरेंट्स इतना ओपनली अपनी इंटीमेशन लाइफ बच्चों के सामने ही डिस्कस करने लगते हैं कि मैट के लिए फिर से खुद को काबू करना मुश्किल हो जाता है।
खैर, वो जैसे तैसे वहाँ से भी निकल जाता है। घर आने पर रायन उसके रूम अच्छे से चेक करने लगता है कि कहीं उसने मास्टरबेट तो नहीं किया, पर उसे कोई प्रूफ नहीं मिलता। थर्टी फाइव days गुजर चुके हैं और ऑफ़िस में आज जिसके पैसे लगे होते हैं, वो बेट जीतने के लिए मैट की ड्रिंक में वियाग्रा मिला देता है, क्योंकि अब इंतज़ार कर करके थक चुका था और दो नंबर रास्ता यूज़ करने पर उतर आया था। लेकिन यहाँ मैट की किस्मत अच्छी चल रही थी, जिस पर उसकी जगह उसका बॉस वो ड्रिंक पी लेता है, पर उसका को वर्कर कोई बहुत ही ढीठ पाएगा था, जिस पर वो मैट को किसी तरह मजबूर करते हुए मास्टरबेट करने वॉशरूम भेज देता है। अब यहाँ बाहर सब दिल थामे खड़े थे कि मैट ने वाव तोड़ दिया कि नहीं। आखिर सब्र का दामन छोड़ते हुए जब वो लोग मैट को चेक करने वॉशरूम में जाते हैं तो देखते हैं कि वो तो वहाँ है ही नहीं, बल्कि मैगजीन और टिश्यूज अपने बॉस को देखकर कब का जा चुका है। फिर मैट किया कहाँ? सीन्स मैट पे शिफ्ट होते हैं, जो अपनी इस सिचुएशन से लड़ने के लिए उस इंसान के पास जाता है, जो उसे लगता है उसे सबसे अच्छे से समझ सकती है। इन शॉर्ट वो एरिका के पास जाता है। उसका ये फैसला सही भी था। वहाँ एरिका उसे काम डाउन करती है और दोनों एक दूसरे को हाथ लगाए बगैर एक फ्लावर पेटल की मदद से रोमांस करने लगते हैं। ये बहुत ही क्यूट मोमेंट होता है, जहाँ दोनों के बीच एक बॉन्ड सा भी बन जाता है और मैट का वाव भी नहीं टूटता। अब मैट का वाव पूरा होने में कुछ ही दिन बचे थे, जिस पर वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम घर पे ही गुजारने का डिसाइड करता है, ताकि कुछ गलत ना हो और उसका वाव पूरा भी हो जाए। तभी उसी रात उसके घर निकोल आती है, जो बहुत बुरे हाल में थी, क्योंकि उसके फियांसे ने उसे छोड़ दिया था। अब वो दोबारा मैट पे लाइन मारने लगती है, क्योंकि उसे यकीन था कि और तो कोई हो ना हो, मैट उसे कभी नहीं छोड़ सकता। पर यहाँ बेचारी के साथ उल्टा ही हो जाता है। मैट एरिका की वजह से सच में निकोल से ओवरकम कर रहा था, जिसमें वो उस रात निकोल को अपने घर से निकाल के पूरी तरह कामयाब हो जाता है। बैंगल गाय की वजह से निकोल को मैट के वाव का पता चल जाता है और उसके दुश्मनों में एक और इंसान का इजाफा हो जाता है। निकोल भी मैट का वाव तोड़ने पर बैट लगाती है, जिस पर सब उसे समझाते हैं कि अब कोई फ़ायदा नहीं। वाव वैसे भी 24 आवर्स में पूरा होने वाला है, लेकिन निकोल अभी भी पैसे लगाने को तैयार थी। यहाँ मैट का बुरा हाल हुआ पड़ा था। उसे हर जगह न्यूड लड़कियाँ और ब्रेस्ट सी नज़र आ रही थी। आखिर में तंग आके वो अपने भाई से मिलने जाता है, जहाँ वो देखता है कि वो भी एक नन के साथ मेकआउट कर रहा है। जॉन मैट से कहता है कि वो हैरान है कि मैट ये वाव पूरा कर रहा है, क्योंकि ये इतना आसान नहीं है। वो खुद इस पे पूरा उतर नहीं सका, इसलिए अब मैट को जो करना है वो खुद ही करना होगा, कोई उसकी मदद नहीं कर सकता। जब आखिरी के कुछ आवर्स बचते हैं तो मैट बहुत ज़्यादा ड्रिंक करके अपने दोस्त को उससे बेड से टाई अप करने का बोल देता है, क्योंकि 12 बजे एरिका आके उसे खोल देगी, जिस पर उसका दोस्त घर का डोर भी खुला छोड़ जाता है।
मैट एरिका के ड्रीम्स देख रहा होता है, तभी उसकी आंख खुलने पर वो देखता है कि बिल्कुल मिडनाइट से पहले निकोल ने वहाँ आके उसे रेप कर दिया है, यानी उसका वाव पूरा नहीं हुआ। अब निकोल यहाँ से निकल रही होती है, वहाँ से एरिका एंटर होती है, जो फिर से मैट को गलत समझते हुए गुस्से में वहाँ से चली जाती है। मैट लॉन्ड्री रूम जाके एरिका को सब सच बताते हुए ट्रू फीलिंग्स उसके आगे रखता है और उसे कहता है कि वो मजीद एरिका के बगैर नहीं रह सकता। एरिका भी तो मैट से हद से ज्यादा प्यार करती थी, इसलिए उसे माफ कर देती है, जिसके बाद दोनों एक रोमांटिक सी किस शेयर करते हुए अपने रिलेशन को एक न्यू वे में स्टार्ट करते हैं। इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है। Thank you for watching.